अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट इवी शोज जी फाइड के साथ बिलकुल फ्री क्या हो गया तुम्हें यह कोई तरीका है किसी से बात करनेगा भाई जान आप इसकी तरफदारी मत कीजिए मैं किसी की तरफदारी नहीं कर रहा लेकिन भाबी इसके क्लिए जो कुछ भी बोलती है ना भाई उसका एक एक लफस अच है करते हैं मैं की का लड़की यह दोल जोक रही है तो पागल बना रही है भाई अल्ण के वास्ते इसके असलियद तो देखे आप यह लड़की हमारे खख़ंदां के लायकी नहीं है मुझे इसकी कर्टूद बटाते हैं विशरामा रही है मुझे कुछ नहीं जानना है, समझे, बस, बहुत हो चुका है और क्या होगी अचानक तुम नहों को हाँ? सुर कैसे बदल गया असब बोह का? भाई, ये लड़की, ये लड़की शैटान है मैंने काहा है चुप मतलब चुप एक बार काहनात की बात तो सुन लीजे मुझे कुछ नहीं सुनना है रभी तुम मेरे दिल के बहुत करीब हो लेकिन मैं ऐसा कुछ नहीं बोलना चाहता जिससे तुम्हारा दिल दुखे इसलिए बहतर यही होगा के दर के मामनों से तुम दूर हो भाई अपको क्या हो गया है अपको क्यों इस लड़की पर इतना भरोसा है अवाज नीचे अपने कमरे में जाओ भाई अपको क्यों भरोसा नहीं करें बाबी की बातों पर हमारी बातों पर तुम्हें लगता है तुम अपनी उम्मर से ज़्यादा बड़ी बात है कर रहे है अपने कमरें पर जाओ हैदर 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 मुझे बहुत ड़ लग रहा है अगर इन दोनों को भी दूआ पर यकीन हो गया तो रुहान तो उस पर भरोसा कर रही लेगा मुझ पर से तो रुहान का यकीन उठी चुका है अगर उसने तुम पर विल्जाम लगा दिया तो ऐसा कभी नहीं हो सकता कासा सूरज मगरिब से उठ सकता है लेकिन दुआ रुहान मेरे खिलाफ कभी नहीं जा सकता है बहुत देर हो चुकी है जख याराम करो बाद में बाद कभी मन तो कर रहा है अपने हैदर से जा कर लिपढ़ जाओ राखी मुझे रुहान के कमरे में न जाना पड़े तक क्या खो जाना तो पड़ेगा मेरे प्यारे आशिक रुहान तुम्हारी प्यारी गजल आ रही है नमक मिर्च रखने और तुम मेरे जान इतना यकीन करना भी ठीक नहीं रुहान तुम पर शक भी करेगा और तुमसे नफरत भी करेगा ये मेरा बादा है तुमसे